सो हेलो और एक और वीडियो में आपका स्वागत है। तो ये जो चाबी आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये है इस गाड़ी की, ये है मारुति सुजुकी ब्रेजा। ये इसका एल एक्स आई वेरिएंट है और सबसे स्पेशल ये सी एन जी वाला एल एक्स आई वेरिएंट है। अब ये डीलरशिप्स पे आ चुकी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। ये ऑटो एक्सपो में इस गाड़ी को इंट्रोड्यूस किया था मारुति सुजुकी ने, मतलब टॉप एंड ट्रिम थी जो वहाँ पे खड़ी हुई थी, उसके अंदर सी एन जी लगी हुई थी। तो ये तो उन्होंने हिंट दे दिया था कि जल्दी ही इसके अंदर सी एन जी आएगी, बट अब डीलरशिप पे आ भी चुकी है, आप जाके बुकिंग लगा सकते हो। बुकिंग तो इसकी लग रही थी बहुत पहले से, बट अब इसकी डिलीवरियाँ जो है स्टार्ट हो चुकी हैं। तो इसका एल एक्स आई वेरिएंट है और इसकी कीमत की बात करें तो ये मोटा मोटा नौ लाख चौदह हज़ार एक्स शोरूम आपको पड़ेगा। अब इस प्राइस पॉइंट पे सी एन जी से हटके इसमें और कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं, और अगर आपको पता हो या ना पता हो तो आपको बता देता हूँ भाई साहब, L X I variant Brezza का ये लगा लो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। इसके अंदर आपको सारी की सारी चीज़ें मिल जाती हैं एक्सटीरियर को छोड़ के, और इसका वेटिंग पीरियड ही आपको बता देगा कि इसके चाहने वाले कितने हैं मार्केट के अंदर। और एक चीज़ और, सो अगर आप प्लान कर रहे हो ना मारुति सुजुकी का कोई भी प्रोडक्ट, तो आप डेफिनेटली कॉल कर सकते हो विपुल मोटर्स बल्लभगढ़ में। नंबर आपकी स्क्रीन पे है, बेझिझक कॉल करो किसी भी कार के लिए। अगर आपको किसी भी गाड़ी पर अच्छी से अच्छी डील चाहिए, अच्छे से अच्छे ऑफर चाहिए, बेस्ट एक्सपीरियंस चाहिए, तो आप डेफिनेटली कॉल कर सकते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पर है, बेझिझक कॉल करो किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर, लाइक स्विफ्ट है, ब्रीजा है, ए टू जेड जो भी प्रोडक्ट आपको अरीना के थ्रू अवेलेबल होता है, आप डेफिनेटली कॉल कर सकते हो। अब इस गाड़ी के बारे में बातचीत करते हैं कि इसमें मिलता क्या क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल लुक्स बरकरार हैं एज it is जैसे पहले आती थी। और भाई साहब इसके अंदर जस्ट व्हील कैप्स आपको लगाने हैं, और आपका मन है अगर आप एक्सेसरीज में अपना अलॉय वगैरह लेना चाहो, क्योंकि मारुति सुजुकी में एंटर होने का सबसे बड़ा एक बेनिफिट ये भी है कि एक्सेसरीज के ऑप्शंस आपको भर भर के मिल जाते हैं। तो इस पे आप वो टॉप मॉडल वाले अलॉयज लगवाओ और देखो कहीं से भी एल एक्स आई लगेगी नहीं, क्योंकि उसके कुछ रीजंस हैं, जैसे कि अपने जो इंडिकेटर्स हैं वो ओ आर एम्स पे आते हैं, फेंडर के ऊपर नहीं आते हैं। और ये देखो यहाँ पे फ्रंट में प्रोजेक्टर वगैरह है, ये इसका पार्किंग बल्ब है, इंडिकेटर है, सामने से यहाँ पे पूरी गन मेटल ग्रिल यहाँ पे देखने के लिए मिलती है, क्रोम के यहाँ पे इंसर्ट्स दिए हुए हैं, सुजुकी का लोगो है, नंबर प्लेट की प्लेसमेंट है, डुअल शेड बम्पर है, मतलब ऊपर की साइड से यहाँ से ये बॉडी कलर्ड है, नीचे से पूरा मैटी है, और नीचे लेआउट्स आपको मिल जाते हैं फॉग लैम्प्स के लिए, वो आप चाहो तो लगवा सकते हो, इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलते हैं। साइड में आते हैं तो स्टील व्हील्स आपको मिलते हैं, और इनकी बात करें तो ये आपको देखने के लिए मिलते हैं एम आर एफ के। और टायर सेक्शन की बात करें तो दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह सिक्सटीन इंच की अच्छी खासी प्रोफाइल मिल जाती है, आगे डिस्क और पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। और ये देख सकते हो साइड में अच्छी बड़ी बड़ी क्लैडिंग्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती हैं। गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो ये आपकी स्क्रीन पर मैं ब्लिंक कर दूंगा, आप देख लेना कितनी ऊंचाई है इसकी, मतलब कितनी ग्राउंड क्लियरेंस है। और ओवरऑल इसकी लंबाई ऊंचाई चौड़ाई की बात करें तो ये आपकी स्क्रीन पे देख लेना कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। और साइड में आते हैं, साइड से आप देखोगे तो यहाँ पे सी एन जी का स्टिकर अब आपको नया देखने के लिए मिलेगा, एक यहाँ पे है, एक पीछे वाले अपना विंडो पे है। और ये body coloured O R V Ms indicators के साथ आपको मिलते हैं, बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स हैं, बीच वाले पिलर जो हैं अपना मैट ब्लैक देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पे है अपना फ्यूल लिड, और यहीं से डलेगी इसके अंदर सी एन जी। और पीछे से आप देखोगे तो कुछ इस तरीके की प्रोफाइल निकल के आती है इसकी। ऊपर की साइड शार्क फिन एंटीना है, यहाँ पे स्पॉइलर है पूरा, स्टॉप लैम्प है, डिफॉगर वाइपर नहीं है, सी एन जी का स्टिकर यहाँ पे आपको मिल जाता है। और ये बिल्कुल ऐसे टॉप मॉडल जैसे L E D tail lamps यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। ये बल्ब जो है ये हेलोजन है, ये पूरा पैटर्न आपको एल ई डी में देखने के लिए मिलता है। और ये देखना ये क्या ग्लॉसी ट्रीटमेंट इस पर दिए हुए हैं।
और भाई साहब ज़बरदस्त, और इंडियन मार्केट में रूल करती है एक सेगमेंट में गाड़ी, मतलब इसके कंपटीशन में कोई दूसरी गाड़ी ऐसी नहीं है जो उसको बीट कर सके। मतलब साइड बाय साइड चलती रहेगी बट इसको बीट कभी नहीं कर पाएगी, क्योंकि इसका मतलब जो दबदबा रुतबा है ना इंडियन मार्केट के अंदर वो भाई साहब बेमिसाल है। और अब तो सी एन जी में भी आ गया तो फिर तो कहनी क्या है। और यहाँ पे आपको मैग्नेटिक बटन मिलती है जिसे प्रेस करके आप अपना बूट एक्सेस कर सकते हो, इस बटन को प्रेस करके। और यहाँ पे है वो चमत्कार जो आपने ऑटो एक्सपो में देखा होगा, ये पार्सल ट्रे को हटाते ही आपको यहाँ पे दिखेगा सी एन जी सिलेंडर। और भाई साहब सुजुकी की सी एन जी मतलब इतनी कामयाब है कि आपने मतलब कभी सुना नहीं होगा कि सी एन जी के अंदर कोई दिक्कत आई है, फिर कोई दूसरी कंपनी ऐसी आ गई हो जो मतलब इनसे टक्कर लेना चाह रही हो कि भाई हम भी सी एन जी दे रहे हैं और हम इतने ज़्यादा कामयाब हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। सुजुकी की जो सी एन जी है वो इतनी कामयाब है, तभी बंदे इसका वेट भी कर रहे थे कि भाई कब इसके अंदर सी एन जी आएगी। और अभी आप देख लेना इसका वेटिंग पीरियड आपको फिर से बता देगा कि लोगों को कितनी पसंद आई है। और इसकी वाटर बेडिंग कैपेसिटी की बात करें तो पचपन लीटर्स की यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। स्पेस वगैरह ये आपके सामने है, इनफ से अपना स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। और इधर की साइड यहाँ पे स्पेयर व्हील वगैरह आपको देखने के लिए मिलता है और इसको आप एक्सेस कर सकते हो। ये आपको बाहर निकालना पड़ेगा और आप इजीली निकाल सकते हो, क्योंकि स्टैंड की जो बनावट है ना वो इसी तरीके से की गई है कि अपना स्पेयर व्हील आप ईजिली एक्सेस कर सको। यहाँ पे बकेट्स आपको मिल जाती है दोनों ही साइड, यहाँ पे हुक्स वगैरह आपको मिल जाते हैं। और अभी इसको बंद कर लेते हैं और अभी चलते हैं अंदर और पीछे की साइड दिखा देता हूँ। चार पार्किंग सेंसर्स आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं, रिफ्लेक्टर्स वगैरह आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लेस्ड हैं। और अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर की चीज़ों के बारे में बातचीत करते हैं कि अंदर से क्या क्या मिलता है। तो एक सेकंड ये बंद कर लेते हैं। और ये देखो डोर पैनल, तो ये एक उनमें से एक चीज़ ये भी है कि ये देखना चारों की चारों आपको पावर विंडोज़ यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। ड्राइवर साइड विंडो जो है वन टच अप डाउन देखने के लिए मिलती है, विंडोज़ के लॉक हैं, डोर्स के लॉक हैं। और यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट मिल जाती है अपने ओ आर एम्स की, आप उनको सेट कर सकते हो। फोल्ड एंड फोल्ड आपको मैनुअली करने पड़ेंगे। स्पीकर वाइज प्लेसमेंट आप यहाँ पे करा सकते हो। बोतल होल्डर की स्पेस यहाँ पे मिल जाती है। फोर वे मैनुअल एडजस्टेड यहाँ पे सीट मिलती है, फैब्रिक सीट। नीचे की साइड तीन पैडल्स हैं, acceleration brake clutch, dead pedal के लिए यहाँ पे अलग से प्लेसमेंट है। ट्रैक्शन कंट्रोल की बटन यहाँ पे मिल जाती है। और ये यहाँ पे अब आपको एक नई बटन देखने के लिए मिलेगी जो है अपनी fuel selector button, light levelling dial यहाँ पे मिल जाता है। और अभी चलते हैं अंदर और अंदर से सारी चीज़ें आपको ऑन करके दिखा देता हूँ मैं फटाफट से, क्योंकि गर्मी हो रही है बहुत ज़्यादा। और एक सेकेंड इसको करते हैं पीछे। तो ये इसकी चाबियाँ हैं, इन पे आपको ये सेंटर लॉकिंग देखने के लिए मिल जाती है दोनों ही चाबियों पे। यहाँ से डलेगी चाबी इग्निशन में, एक बार ऑन करोगे स्टीयरिंग व्हील जो अपने अनलॉक हो जाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे नहीं आता है तो वो ऑन भी नहीं होता है। अगर आप चाहो तो लगवा सकते हो, जहाँ से आपका मन करे, जैसा आपका मन करे आप वैसा लगवाओ। बाकी आपको डीलरशिप से भी बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। और इधर की साइड जब आप इसे एक बार और ऑन कर दोगे तो ये देखो सामने से कुछ इस तरीके से यहाँ पे चालू हो जाता है क्लस्टर। आठ हज़ार तक की आर पी एम है, दो सौ बीस की टॉप स्पीड मार्किंग है। अब इसके अंदर आपको एक इंडिकेशन और आएगी जो अपनी सी एन जी की, इधर की साइड सी एन जी दिखेगी, इधर की साइड पेट्रोल दिखेगा। और बीच में जितनी भी इन्फॉर्मेशन है गाड़ी से रिलेटेड, टाइम, ट्रिप, मतलब trip A trip B, odo kilometre वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सब डिजिटल फॉर्म में मिलेंगी। ये स्टिक्स वगैरह मिल जाती हैं जिसके थ्रू आप अपनी इन्फॉर्मेशन सेट ही सेट कर सकते हो। और यहाँ पे अपने वाइपर्स के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं, इधर हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो कुछ ऐसा मिलता है, फ्लैट बॉटम, शानदार सा स्टीयरिंग व्हील।
मतलब ये देखना भाई, मतलब ये देखना कहीं से लगेगी नहीं आपको कि ये एल एक्स आई वेरिएंट है। मतलब डोर पैनल पे ही अभी मैंने पूछा भी यहाँ से भाई ये सही में एल एक्स आई वेरिएंट ही है ना, इतने सारे कंट्रोल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। और स्टीयरिंग बात करें तो फ्लैट बॉटम है, कंट्रोल्स वगैरह यहाँ पे नहीं है, बट इन हैंड फील जो है वो मज़ेदार है भाई, पतला सा है एकदम। एडजस्टमेंट की बात करें तो ये आपको टिल्ट मिलता है और टिल्ट ही मिलेगा, टेलीस्कोपिक का ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, बट बेस मॉडल के अंदर आपको एडजस्टमेंट मिल जाती है कि ये चीज़ है। डैशबोर्ड दिखाता हूँ एक सेकंड में। ऊपर की साइड यहाँ पे एयरबैग की बैजिंग दी हुई है, वैनिटी मिरर वगैरह नहीं है। बाकी मटेरियल की बात करें तो काफ़ी सॉफ्ट, यहाँ पे manual dimming I R V M, इधर की साइड टिकट होल्डर की प्लेसमेंट मिल जाती है। और ये है इसका डैशबोर्ड का व्यू। सारी की सारी चीज़ें ब्लैक हैं और अगर आपको ब्लैक चीज़ें पसंद है तो ये गाड़ी आपको डेफिनेटली पसंद आने वाली है, क्योंकि इनमें भी दो तीन पॉइंट होते हैं, जैसे कि इसको मेंटेन करना इतना बड़ा झंझट नहीं है, आपको जस्ट कपड़ा मारना है और ये क्लीन एकदम से। और लॉन्ग टर्म में अगर आपको गाड़ी रखनी है तो आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, क्योंकि मेंटेन करने में ज़्यादा आपका खर्चा नहीं हो उसका, जस्ट आपको कपड़ा मारना, क्लीन गाड़ी और लॉन्ग टर्म तक चलेगी भी। सारी चीज़ें ब्लैक यहाँ पे मिलती हैं, पैटर्न थोड़े से ऐसे मिल जाते हैं, देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके के पैटर्न्स भी मिल जाते हैं और सारी सारी चीज़ें ब्लैक हैं। ये कॉलम आपको एम्प्टी देखने के लिए मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे आप चाहो तो अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम लगवा सकते हो, हैजार्ड लाइट के बटन, ए सी के वेंट्स, ए सी के कंट्रोल्स, एक ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे मिल जाता है, स्पेस वगैरह है, फाइव स्पीड का मैनुअल गियर लेवर है। ये देखना भाई, इसके ऊपर भी पूरा शाइनी हेड दिया हुआ है, ऐसा नहीं है कि वो ब्लैक ब्लैक सा दे दिया हो। हैंड ब्रेक है, क्रोम टिप के साथ है, दो कप होल्डर्स, यहाँ पर स्पेस वगैरह मिल जाती है। और इधर की साइड अच्छी खासी स्टोरेज आपको देखने के लिए मिल जाती है। और अभी सीट में मेरी हाइट के हिसाब से कर लेता हूँ एडजस्ट। पीछे चलते हैं और पीछे से देखते हैं कि सिलेंडर लगने के बाद भाई पीछे की स्पेस में तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ वगैरह नहीं हुआ है। और बाकी यहाँ से कुछ चीज़ रह जाए तो प्लीज़ पूछ लेना कॉमेंट्स में। और अभी चलते हैं पीछे, और अभी पीछे चलते हैं, पीछे की स्पेस वगैरह की बातचीत करें तो ये देख लो डोर पैनल, कहीं से भी आपको मतलब ऐसा फील नहीं होगा कि कुछ खाली खाली सा है। यहाँ पे पावर विंडो है, अपना डोर लेवर है, स्पीकर की प्लेसमेंट आप यहाँ करा सकते हो, बोतल होल्डर वगैरह सारी चीज़ें हैं। और ये जो है व्हील कैप्स है इनके, एल एक्स आई में आपको व्हील कैप्स देखने के लिए मिल जाते हैं। और ये अभी मैं साइड में कर लेता हूँ एक सेकंड, और अभी आपको दिखाता हूँ कि पीछे कितनी स्पेस वगैरह इसमें मिल जाती है आपको। तो पाँच नौ मेरी हाइट है और ये आप मेरे पास स्पेस देख सकते हो कितनी है। थाई रूम में कोई इशू ऐसा ज़्यादा खास नहीं है। और यहाँ पे दो तीन चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे एक और दो दो एडजस्टेड हेड रेस्ट मिलते हैं, यहाँ पे नहीं मिलते हैं आपको वो। और वो चाहो तो आप लगवा सकते हो, क्योंकि मुझे फील हो रहा है इसके अंदर यहाँ पे होल्स हैं, आप चाहो तो एक्सेसरीज के तौर पर वो भी लगवा सकते हो। बाकी रेयर ए सी वेंट्स आपको मिल जाते हैं बेस मॉडल से, मिनिमल सा हम जरूर है। बाकी तीन बंदे यहाँ पे बैठ जाएंगे आराम से। और यहाँ पे एक दो और तीन ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं कुछ इस तरीके से, जो कि फोल्ड हो जाते हैं। यहाँ पे कोट वगैरह हैंग करने के लिए आपको हुक मिल जाता है। यहाँ बीच में एक रीडिंग लाइट भी आपको मिल जाती है, हुक आपको इधर की साइड भी मिल जाएगा। और सेगमेंट की एक तो ये गाड़ी उस कंपनी की है जिस पे इंडियंस इतना ज़्यादा भरोसा करते हैं, और दूसरा फिर इतनी प्रैक्टिकल भी है। और ये सेगमेंट इतना ज़्यादा प्रैक्टिकल है कि बंदा कोई भी चीज़ सोच रहा हो फिर वो यहाँ पे आके रुक जाता है कि भाई क्यों ना जब पैसा इन्वेस्ट कर ही रहे हैं तो एक ऐसे प्रोडक्ट पे किया जाए जो हमारी सारी मतलब चीज़ें फिलफुल कर दे, लंबा चल सके, एस यू वी जैसा स्टांस भी दे, स्पेस मिल जाए। तो ये उस सेगमेंट में मतलब हिट करती है, बहुत एक मेजोरिटी ऑफ ऑडियंस को अपना हिट करती है ये। तो इस चक्कर में इस गाड़ी का जो फैन बेस है वो बहुत ज़्यादा लाजवाब है। और यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछ लेना कमेंट्स में। और अभी आपको इसका इंजन कंपार्टमेंट दिखा देता हूँ कि इंजन कंपार्टमेंट कैसा मिलता है और कितनी पावर फिगर्स आपको डेवलप करके देता है।
सो अब इसके इंजन कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर आपको इंसुलेशन पैडिंग देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर आपको मिलता है चौदह सौ बासठ सी सी का four cylinder naturally aspirated petrol engine जो कि सी एन जी के साथ कंप्लाइंट है और छियासी बी एच पी डेवलप करता है, एक सौ बाईस एन एम का टॉर्क जो है डेवलप करता है ये और छब्बीस की माइलेज कंपनी क्लेम करती है एक के जी सी एन जी में। बस यही बेनिफिट है सुजुकी के सी एन जी का, बहुत ज़्यादा शानदार माइलेज निकाल के देती हैं ये। और ये मतलब चौदह सौ बासठ सी सी का इंजन है जिस पे कंपनी क्लेम कर रही है छब्बीस की, तो आप मान के चलो फिर कितना निकाल देगी प्रैक्टिकल में। बाकी ये है पूरा इंजन कंपार्टमेंट आपके सामने, नीचे इंसुलेशन वगैरह आपको दी हुई है। और एक सेकंड इसे बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं। सो ये थी आपके सामने Brezza C N G L X I इसका वेरिएंट था। तो अगर आप प्लान कर रहे थे बहुत टाइम से इस गाड़ी को कि कभी भी जब Brezza सी एन जी में लॉन्च होगी तो हम जाके जरूर लेंगे, चेकआउट जरूर करेंगे, तो अब आप जाके डेफिनेटली ये गाड़ी प्लान कर सकते हो, देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। टेस्ट ड्राइव वगैरह आपको लेनी है तो वो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। और बताना ये गाड़ी आपको कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ जरूर शेयर करना कॉमेंट्स में। और हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।